लेकिन कई एक बार क्या होता है कि ऑब्जेक्ट जो है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल रहता है। जैसे कि ये कोई ऑब्जेक्ट है, ये कोई ऑब्जेक्ट है जो कि हमें दिख रहा है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, इसका लेंथ जो है एक्सिस के अलोंग है। तो सवाल ये उठता है कि इसके डायमेंशन यूज करना हो तो कैसे करोगे, क्योंकि लेटरल मैग्निफिकेशन यहाँ पे मीनिंगलेस हो जाएगा, हाइट कोई है नहीं यहाँ पे, नील है, है ना। तो ऐसे के लिए जो टर्म यूज होता है वो होता है longitudinal magnification. सपोज करें कि ये ऑब्जेक्ट you distance पे है, है ना, इसका लेंथ ले लेते हैं डी यू, है ना, और इसका इमेज कहीं ना कहीं बना होगा we distance पे, है ना, और इसका लेंथ ले लेते हैं डी वी, ये वी है इमेज डिस्टेंस, है ना। तो longitudinal magnification को डिफाइन कैसे किया गया है, तो इसको डिफाइन किया गया है length of image to length of, of object, यानी कि किसी भी इमेज और ऑब्जेक्ट का डायमेंशन का रेशियो होता है प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग, है ना। तो यहां पर हम निकालते हैं longitudinal magnification की वैल्यू, है ना। तो चलिए करते हैं। हम लोग क्या जानते हैं, one by V plus one by U equals to क्या होता है, वन बाय एफ, है ना। इसको जो है हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं, किसके रिस्पेक्ट में, differentiate with respect to U, है ना। तो अगर इसको डिफ्रेंशिएट you के रिस्पेक्ट में कर रहे हो तो ये क्या हो जाएगा, minus one by V square into D V by D U, है ना। डिफ्रेंशिएशन ऐसे ही होता है, और यहाँ पर भी माइनस हो जाएगा, प्लस से माइनस हो जाएगा, minus one by U square. और वन बाय एफ किसी भी, अ, मिरर का या किसी भी मिरर का फोकल लेंथ क्या होता है, कांस्टेंट होता है, तो कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन जीरो। तो यहाँ पे D V by D U क्या आ गया, सिंप्लीफाई करने पे इधर लाओगे तो क्या हो जाएगा, minus V square by U square. इस फार्मूला को याद रखिएगा, है ना। यहाँ पे लेंथ क्या लिए हो इमेज का, डी वी, और ऑब्जेक्ट का डी यू, है ना। देखो लेकिन इसका लिमिटेशन है, लिमिटेशन क्या है इस फॉर्मूला का, तो लिमिटेशन ये है कि D V and D U should be, be very small, है ना। ये बात ध्यान रखना जरूरी है, है ना। ये जो डिफ्रेंशिएट करके निकाले हो, डीवी और डीयू क्या होता है डिफ्रेंशिएशन में, बहुत ही स्मॉल वैल्यू होती है। तो ये फॉर्मूला तभी वैलिड है जब क्या हो, डीवी और डीयू बहुत ही कम हो, यानी कि ऑब्जेक्ट की लेंथ और इमेज की लेंथ क्या हो, बहुत ही कम हो। ये आपका इमेज है, है ना। तो।